Navratri में कलश स्थापना, घट स्थापना कैसे करें? Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? I hope so आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन उसे प्रेस जरूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। अब आप हमें सुपर thanks के जरिए भी सपोर्ट कर सकते हैं। कलश स्थापना की सबसे सही और सरल प्रमाणिक विधि, जरूरी सामग्री। कलश स्थापना नवरात्रि के पहले दिन शुभ मुहूर्त, सही समय और सही तरीके से करनी चाहिए। आइए जानें कैसे करना है कलश स्थापना। नवरात्रि कलश स्थापना। कलश स्थापना के लिए आवश्यक सामग्री: जौ बोने के लिए मिट्टी का पात्र, साफ मिट्टी, मिट्टी का एक छोटा घड़ा, कलश को ढकने के लिए मिट्टी का एक ढक्कन, गंगा जल, सुपारी या एक या दो रुपये का सिक्का, आम की पल्लो या पत्तियां, अक्षत, कच्चे चावल, मौली, कलावा, रक्षा सूत्र, जवारे, जौ, इत्र, फूल और फूलमाला, नारियल, लाल कपड़ा, लाल चुनरी, दुर्वा घास। कलश स्थापना विधि। नवरात्रि में कलश स्थापना देवी देवताओं के आवाहन से पूर्व की जाती है। कलश स्थापना करने से पूर्व आपको कलश को तैयार करना होगा, जिसकी संपूर्ण विधि इस प्रकार है। सबसे पहले मिट्टी के बड़े पात्र में थोड़ी सी मिट्टी डालें और उसमें जवारे के बीज डाल दें। अब इस पात्र में दोबारा थोड़ी मिट्टी और डालें और फिर बीज डालें। उसके बाद सारी मिट्टी पात्र में डाल दें और फिर बीज डालकर थोड़ा सा जल डालें। ध्यान रहे, इन बीजों को पात्र में इस तरह से लगाएं कि उगने पर ये ऊपर की तरफ उगे, यानी बीजों को खड़ी अवस्था में लगाएं और ऊपर वाली लेयर में बीज अवश्य डालें। अब कलश और उस पात्र की गर्दन पर मौली बांध दे, साथ ही तिलक भी लगाए। इसके बाद कलश में गंगा जल भर दे। इस जल में सुपारी, इत्र, दुर्वा घास, अक्षत और सिक्का भी डाल दे। अब इस कलश के किनारों पर पांच अशोक या आम के पत्ते रखें और कलश को ढक्कन से ढक दे। अब एक नारियल ले और उसे लाल कपड़े या लाल चुनरी में लपेट ले। चुनरी के साथ इसमें कुछ पैसे भी रखें। इसके बाद इस नारियल और चुन्नी को रक्षा सूत्र से बांध दे।
तीनों चीज़ों को तैयार करने के बाद सबसे पहले ज़मीन को अच्छे से साफ करके उस पर मिट्टी का जौ वाला पात्र रखें, उसके ऊपर मिट्टी का कलश रखें और फिर कलश के ढक्कन पर नारियल रख दें। आपकी कलश स्थापना संपूर्ण हो चुकी है। इसके बाद सभी देवी देवताओं का आवाहन करके विधिवत नवरात्रि पूजन करें। इस कलश को आपको नौ दिन तक मंदिर में ही रखे देने होंगे। बस ध्यान रहे, सुबह शाम आवश्यकता अनुसार पानी डालते रहे। कैसा लगा आप सभी को हमारा ये कलश स्थापना, घट स्थापना वीडियो? प्लीज़ कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलना। Thanks for watching, keep support.